अगर आपको इस देश की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट्स का हिस्सा बनना है तो आपको एग्जाम देना पड़ेगा general test का। और general test के अंदर आपके पास बहुत सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं, लेकिन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है general test, जिसको बहुत सारे बच्चे बिल्कुल हल्के में लेते हैं, समझते हैं कि बाद में पढ़ लेंगे या फिर सोचते हैं कि इसको लेके कुछ फायदा है नहीं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूं, general test is one of the most important part of your CUET examination. 2022 में भी ये साबित हुआ है, 23 में भी साबित हुआ है, और इसी वजह से 2024 वाले स्टूडेंट्स को मैं स्टार्टिंग में ही आगाह कर रहा हूं। So students, welcome back to the channel. My name is Varun Goel. So students, यहां पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर कि general test है क्या। इसके बाद मैं एक वीडियो भी लेके आऊंगा कि जहां पे मैं आपको इंपॉर्टेंस बताऊंगा general test की, कैसे वो मेरिट में काम देती है आपको। अगर आपने दो सब्जेक्ट्स आपके डोमेन्स के लिए लिए, दो subjects is equal to one general test. Yes students, बिल्कुल सही सुना आपने, दो सब्जेक्ट्स पढ़ लो या फिर एक general test पढ़ लो तो आप लोगों का इक्विवेलेंट ही है। तो किस तरीके से करना है, कैसे करना है, हर एक चीज मैं उस वीडियो में बात करूंगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूं general test है क्या। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जैसे कि मेरा नाम varun goel है, मैं आपको general test ही पढ़ाता हूं, आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग इसमें पढ़ाता हूं, आप लोग मेरे से पढ़ सकते हैं। अगर मैं बात करूं cuet के एग्जामिनेशन की, तो cuet का एग्जामिनेशन तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पार्ट वन कहते हैं, पार्ट टू कहते हैं और इसे पार्ट थ्री कहते हैं। ठीक है, पार्ट वन को भी इन्होंने फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। बेसिकली पार्ट वन को हमारा नाम दिया गया है लैंग्वेज टेस्ट, राइट, जिसके अंदर हमारे पास 33 लैंग्वेजेस लैंग्वेजेस हैं इन टोटल। 13 लैंग्वेजेस पार्ट वन के अंदर है और पार्ट टू के अंदर 20 लैंग्वेजेस है, राइट। एंड डोमेन्स आपकी 27 है। I hope आप सभी को क्लैरिटी होगी इसके बारे में, नहीं है तो मैंने एक all about cuet 2024 के ऊपर एक वीडियो बना रखी है इसी चैनल के ऊपर, तो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। वहां पे आपको हर एक चीज क्लैरिटीज है, मैंने समझा रखी है पूरी वीडियो के अंदर। अभी हमारा मेन एजेंडा है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं general test क्या है, क्योंकि अगर general test आप cuet dot samarth dot A C dot in पे जाएंगे, Syllabus देखेंगे तो उसके अंदर बहुत ही मैं बोलूंगा वियर्ड तरीके से चीजें लिखी हुई हैं, आप लोगों को समझ में नहीं आएगी, तो इसी तरी-, इसी वजह से ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं। ठीक है, तो पार्ट थ्री है, इसके अंदर आपके पास 60 क्वेश्चंस आने वाले हैं और 50 क्वेश्चंस you have to attempt. 2022 के अंदर जब सबसे पहली बार पेपर हुआ था आपका, तो 75 क्वेश्चंस आए थे आपके पास एंड 60 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने थे। लेकिन इस साल 2023 के अंदर आपके 15 क्वेश्चंस कम हो गए एंड 10 क्वेश्चंस आपको कम अटेम्प्ट करने हैं। वी आर एक्सपेक्टिंग कि यही वाला पैटर्न 2024 में भी चलने वाला है, लेकिन अगर कोई भी अपडेट्स होती हैं तो आपको बता दी जाएंगे। लेकिन यस कि यही पूरा पैटर्न चलने वाला है आपका कि Syllabus के अकॉर्डिंगली, क्योंकि हमारे को Syllabus अभी करते हैं हम लोग प्रिपेयर, फिर उसके बाद ही अगर क्वेश्चन ज्यादा आते हैं तो हम ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएंगे एग्जामिनेशन के अंदर, अगर कम आएंगे तो कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएंगे हम एग्जामिनेशन के अंदर, राइट। अब मैं बात करता हूं इसकी general test की। अगर general test की अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो डेफिनेशन क्या है? General test is an essential part of the admission process of CUET. It accesses the Overall aptitude and the knowledge of the candidate in the various subjects. Various subjects, बिल्कुल सही सुना आपने। आप सभी को मैं बोलने वाला हूं, अगर ये चीज ओवरऑल एप्टीट्यूड एंड नॉलेज अगर आप देखेंगे तो एप्टीट्यूड एंड नॉलेज आप इस देश की कोई भी नेशनल लेवल की एग्जामिनेशन उठा के देख लीजिए, जिसके नाम आपने बहुत बचपन से सुनने शुरू कर दिए होंगे, यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग, कैट, बहुत सारे मैनेजमेंट एग्जामिनेशंस, हर एक चीज के अंदर आपका एप्टीट्यूड जांचा जाता है। तो सोचिए कि general test ना सिर्फ आपका अभी के लिए फायदेमंद है, लेकिन जब आप आगे ग्रेजुएशन के बाद पीजी करेंगे उसमें भी आपका एप्टीट्यूड का काम आएगा। तो सोचिए आपका general test अगर अभी से आपने अच्छे से बना लिया, एप्टीट्यूड अच्छा बना लिया, तो through out your college examinations वहां पे भी जब आपकी कंपनीज आएंगी वहां पे भी आपका एप्टीट्यूड जांचा जाएगा। आपके कॉलेज के बाद जितने भी बड़े बड़े एग्जामिनेशंस होते हैं उसके अंदर आपका एप्टीट्यूड ही जांचा जाता है, तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। तभी इसका एक मेन रीजन मैं कहूंगा, इसी वजह से इसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया CUET के अंदर ही, कि जिससे स्टूडेंट्स पहले से ही प्रिपेयर हो जाएं जो कि उन्हें फ्यूचर में अपनी जिंदगी में एग्जामिनेशंस देने हैं, राइट। अब मैं बात करता हूं, general test is a section, is a section that is conducted and exercised in the CUET exam for the candidate seeking admission to the undergrad, ये तो आपको पता ही है, राइट। अब मैं बात कर लेता हूं सेक्शन 3 है 2024 के अंदर। Candidates have to attempt 50 question out of 60 question, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। प्लस 5 मार्क्स आपको सही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने में मिलेगा, माइनस 1 कटेगा आपका गलत क्वेश्चन करने में, राइट। नेगेटिव मार्किंग भी है इस पर। अब मैं बात करता हूं सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझनी, वो ये है कि general test 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, दूसरा है लॉजिकल रीजनिंग, तीसरा है जनरल अवेयरनेस, राइट। अगर मैं बात करूं ये दोनों सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता हूं। नंबर ऑफ वीडियोस यूट्यूब पे मेरी ऑलरेडी पड़े हुई हैं, 500 plus, 600 plus classes, 600 plus hours की क्लासेस मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा चुका हूं मैं, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और इंडिया बेस्ट मैं बोलूंगा कंटेंट आपको general test का मेरे द्वारा ही प्रोवाइड किया गया है, तो आप मेरे पे पूरी अच्छी तरीके से रिलाई कर सकते हैं। 2022 के स्टूडेंट्स को गाइड किया था, 2023 के स्टूडेंट्स को गाइड किया था, एंड 2024 में भी मैं पूरे जोश पूरी उत्साह के साथ अपने अपग्रेडेड कंटेंट के साथ आप सभी के लिए आऊंगा और आप लोग मेरी क्लासेस रेगुलरली यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। और अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो जनरल अवेयरनेस की क्लासेस हमारी यहाँ पे ही शीतल मैम पढ़ाती हैं, इसी चैनल के ऊपर, तो शीतल मैम के साथ आप पढ़ सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूं कुछ ऐसी कि जिससे आपको आप रूबरू हो जाएं कि सब्जेक्ट के अंदर पढ़ाया क्या जाता है, क्या चीजें हैं कि जिससे आप पढ़ें और आपका मेंटल स्टेटस बने कि हाँ क्या ये चीजें कर सकता हूं, ये चीजें नहीं कर सकता। देखो रीजनिंग की बात करूं तो analogy, coding decoding, blood relationship, classification, sitting arrangement, missing number, syllogisms, calendars, clock, order, ranking, direction, distance, ठीक है, alphabetical, alphabetical and number series, counting of figures, mathematical operation, Venn diagrams, puzzle, logical arrangement of word series and non verbal reasoning.
सर आज तक कुछ नहीं पढ़ा। बिल्कुल सही बात है, आज तक आपने कभी कुछ नहीं पढ़ रखा होगा। आपका लॉजिकल रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है कि आपने बिल्कुल भी स्कूल में कभी भी नहीं पढ़ाई कर रखी होगी। लेकिन हम लोगों को इस चीज को इस तरीके से समझना है कि अगर आपको मैं कहूंगा आप यहां पे खड़े हैं और आपके राइट साइड में आप नॉर्थ की डायरेक्शन में जा रहे हैं और अगर आपको राइट साइड मुड़ना है तो आप ईस्ट डायरेक्शन में मुड़ेंगे कि वेस्ट डायरेक्शन में मुड़ेंगे, तो आप लोग अपने आप से ही बता देंगे कि सर हमारा नॉर्थ के राइट में ईस्ट होता है, नॉर्थ के लेफ्ट में वेस्ट होता है। तो ये कुछ ऐसी लॉजिकल रीजनिंग्स हैं कि जो आपके माइंड में हैं, बस वो आपको सवाल के तौर पे दे दी जाती हैं और क्वेश्चंस वहां पे आपके पास होते हैं। तो बहुत ही प्यारे ढंग से, आसान ढंग से हम पढ़ते हैं। आप लोग रेगुलरली सेशंस के अंदर आना, लॉजिकल रीजनिंग में आपको अव्वल बना देंगे, ये गारंटी हमारी है। ठीक है, बहुत आसान आसान चैप्टर्स हैं इसके, हर एक चीज की आपको क्लासेस मेरी मिल जाएंगी, अगर आप चेकआउट कर सकते हो तो कर सकते हैं आप लोग। ठीक है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की मैं क्लास देखता हूं, अगर आपको मैं बोलूं तो एवरेज है, परसेंटेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है, रेशियो प्रोपोर्शन है, mixture alligation, partnership, time and work, time speed distance, simple interest, compound interest, data interpretation, number system, HCF LCM, simplification, surds and indices, statistics, permutation, combination, geometry, mensuration, trigonometry, algebra basics. एक भी चैप्टर ऐसा नहीं होगा जो आज तक आपने नहीं पढ़ रखा होगा, एक भी चैप्टर ऐसा नहीं होगा जो आज तक आपने नहीं पढ़ रखा होगा। इन सारे चैप्टर्स को आपने पढ़ रखा है, लेकिन एक नेक्स्ट लेवल पे हमारे को लेके जाना है, एक नेक्स्ट हमारे को अपनी एबिलिटी बनानी है उन सब्जेक्ट्स के लिए, उन चैप्टर्स के लिए, कि जिससे आप लोग जो आपका एग्जामिनेशन की रिक्वायरमेंट है कि आप limited time, amount of time के अंदर नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा कर पाओ, तो वो एबिलिटी आपको क्लासेस के अंदर ही बनाई जाएगी। आप लोग रेगुलरली क्लासेस के अंदर आएंगे, हर एक चीज अच्छी तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा। एंड ये सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स के नाम मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप लोग बहुत ही आसान तरीके से इनको पढ़ सकते हो। आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए कि हाँ कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर आता क्या है, लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आता क्या है, ये कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए एक आप लोगों को पता होना चाहिए कि असली Syllabus है क्या general test का। तो इसी वजह से मैं ये वीडियो लेके आया हूं और आप लोग रेगुलरली सेशंस के अंदर आ सकते हैं। अगर मैं बात करूं जनरल नॉलेज की, तो जनरल नॉलेज का आपका पार्ट है, इसके अंदर थोड़ा सा ज्यादा है। आपका इंडियन हिस्ट्री है, पॉलिटिकल है, जनरल पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, जनरल Science है, करंट अफेयर्स सिक्स मंथ्स के होते हैं, appointments, award, sports, international and national events, books, authors, CM and governors. अगर मैं स्टैटिक जीके की बात करूं तो important dates, national park, wild life sanctuary, famous books, first person in India, international organisation, vitamins and diseases, important temples of India, dams and lake, historical monuments in India, prime minister and president in important articles. तो बच्चों ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं आप सभी के लिए। ये सारी चीजों की टेक कर आपकी शीतल मैम करने वाली हैं इसी चैनल के ऊपर, CUET UG unacademy पे। तो आप लोग रेगुलरली सेशंस के अंदर आते रहें।
ये कुछ चीज़ें थी, मैं ये वीडियो आपके लिए इसलिए लेके आया था कि आप लोगों को अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आ जाएं, Syllabus समझ में आ जाए कि Syllabus है क्या, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन गूगल करेंगे तो आपको बहुत ही वियर्ड चीज़ें पता चल रही हैं। तो जिस वजह से आप लोग एक सही दिशा में एक सही एम लेके अपनी general test की प्रिपरेशन करें। सो स्टूडेंट्स, इस चैनल के ऊपर आप पहली बार आए हैं तो डू सब्सक्राइब दिस चैनल। इस चैनल के ऊपर आपको सबसे ज्यादा ऑथेंटिकेटेड चीजें मिलती हैं रिगार्डिंग CUET एग्जामिनेशन। आपको पढ़ाया भी जाता है, रेगुलर बेसिस पे पढ़ाया जाता है। आप लोग यहाँ पे आएंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। आप लोगों को यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस भी प्रोवाइड की जाती हैं, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो, नंबर ऑफ क्लासेस आपको मिल जाएंगी। एंड अगर मैं कहता हूं कि अगर 2024 की तैयारी करनी है तो अभी से शुरू कर दो। एक डेडिकेटेड पढ़ाई अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने एग्जामिनेशन के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ रहे होंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपकी एबिलिटी कितनी अच्छी इंप्रूव हो गई है with the time, with the period of time. और आप लोगों के पास यहाँ पे अनअकैडमी से ज्यादा अच्छा ऑप्शन कुछ है नहीं, क्योंकि यहाँ पे इंडियाज बेस्ट एजुकेटर्स एकजुट होकर आपको पढ़ा रहे हैं। और मोर ओवर मैं अगर आपको एक चीज बताना चाहूं तो अनअकैडमी ने एक बहुत ही शानदार ऑफर शुरू कर रखा है, जहां पे हम लोगों ने Target CUET 2024 कर रखे हैं एलजीटी बैच, जहां पे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आपको राहुल द्विवेदी सर पढ़ा रहे हैं, ज्यादा शीतल मैम आपको पढ़ा रही हैं। हर एक चीज पढ़ाई जाएगी पूरे एक साल तक सिर्फ और सिर्फ बारह सौ रुपए में। प्रोवाइडेड अगर आप एक कोड लगाएंगे CUET लाइव तो आप सभी को ये कोड बिल्कुल ही सस्ता मिल जाएगा। CUET लाइव आपको कोड लगाना है, राइट। CUET लाइव अगर आप कोड लगाएंगे you will get the maximum discount and आप सभी को ऑप्शन, ऑप्शन मिल जाएगा कि आप लोग इन बैचेस के अंदर आ जाएं। और जैसे ही मैं आपको बताऊं कि ये देखो, ये कोड है आपका लिए, ये कोड आपको लगाना है CUET live code. CUET live code अगर आपको लगाएंगे तो आप लोगों को बारह सौ रुपए में कोर्स मिल जाएगा। सिक्सटीन जून से बैचेस शुरू हो गए थे, मैं खुद वहां पे पढ़ा रहा हूं डेली बेसिस पे, पूरे साल भर पढ़ाएंगे। हर एक छोटी से छोटी चीज वहां पे क्लियर होगी, आपके सारे के सारे डाउट्स वहां पे क्लियर होंगे, आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा, आपको कोई बुक लेने की जरूरत नहीं होगी। Thank you students, God bless you all, bye bye, take care. अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें, आप लोगों को सही में इस चैनल से बहुत ज्यादा लाभ होने वाला है। Bye bye, take care, bye bye students.